हमने यहाँ पर अपने बाइनेंस को रिफ्रेश किया और आप यहाँ पर अभी बैलेंस देख सकते हैं, चौदह सौ उनचास डॉलर आपको दिख रहे हैं। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं Ankit Prajapati Trader आपका अपनी इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और दोस्तों इस वीडियो में आज मैं आपको अपना फंड विड्रा करके दिखाऊंगा Exness से, वो भी बाइनेंस के थ्रू। यानी कि आज हम बाइनेंस के थ्रू ERC20 से अपना फंड विड्रा करेंगे और आपको बताएंगे स्टेप बाय स्टेप कैसे हम फंड विड्रा कर सकते हैं। दोस्तों बाइनेंस में ERC20 से फंड विड्रा करने की जो सबसे बड़ी खासियत है वो है वेरी फास्ट, यानी कि यहाँ से बहुत फास्ट आपका फंड विड्रा हो जाता है और यहाँ पर कोई खास चार्जेस भी आपके नहीं लगते हैं और इजीली आप कर सकते हैं। तो आइए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और स्टेप बाय स्टेप आपको सारे के सारे मेथड देखने हैं और बहुत सिंपल है। ओके, तो देखिए यहाँ पर ये जो हमारा अकाउंट है, आज हम अपने इस अकाउंट से Exness से विड्रा करने वाले हैं जिसमें हमारे 102 डॉलर पड़े हुए हैं। तो विड्रा करने के लिए सिंपली हमें विड्रा के बटन पर क्लिक करना होता है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर बटन पर क्लिक किया तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास विड्रा करने के लिए यूँ तो बहुत सारे मेथड होते हैं, जैसे कि online bank, Binance Pay, USDT ERC20, USDT TRC20, USD coin, उसके अलावा bitcoin, Indian local bank transfer, online bank और स्किल स्टिक पे और यहाँ पर UPI। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे मेथड्स हैं, आप किसी भी मेथड से अपना फंड विड्रा कर सकते हैं। लेकिन आज मैं यहाँ पर आपको जिस मेथड के बारे में बताने वाला हूँ वो है हमारा ईथर USDT ERC20। तो आइए चलिए हम इस मेथड से विड्रा करने वाले हैं। तो इस मेथड पर हमने करना है क्लिक। तो जैसे मैं इस मेथड पर क्लिक करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर मेरे सामने विड्रॉ की विंडो ओपन होकर आ जाती है, जिसमें यहाँ पर हमारा पेमेंट मेथड लिखा हुआ है ERC20, currency USD है और यहाँ पर हमें चाहिए टू एक्सटर्नल इथीरियम अकाउंट, यानी कि यहाँ पर हमें बाइनेंस का एक डिपॉजिट एड्रेस चाहिए होता है, क्योंकि Exness से हम अपना फंड विड्रा कर रहे हैं तो वो कहाँ पर जाएगा, बाइनेंस में। तो यानी कि बाइनेंस का एक डिपॉजिट एड्रेस होता है तो वो वहाँ से हमें लेना होगा। तो आइए चलिए अब हम चलते हैं अपने बाइनेंस अकाउंट में और बताते हैं कहाँ से वो एड्रेस आपको मिलेगा। इसको यहाँ तक आपको रोक लेना है, अब चलना है आपको अपने बाइनेंस अकाउंट में। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मैं अपने बाइनेंस अकाउंट में आ चुका हूं। तो बाइनेंस अकाउंट में आने के बाद आपको क्लिक करना होता है यहाँ पर अपने वॉलेट में। तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे यहाँ पर USDT पड़े हुए हैं ऑलरेडी तेरह सौ उनचास, और अगर आप BTC में अगर अमाउंट देखेंगे तो zero point zero four eight two one double four six है। और यहाँ पर हमने क्या करना है, अपने बाइनेंस में डिपॉजिट करना है। तो दोस्तों हमने क्या करना है, स्पॉट पर क्लिक करना है। तो स्पॉट पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये आपको पीला सा डिपॉजिट का बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि मेरा स्पॉट में अभी यहाँ पर बारह सौ उनचास डॉलर है। तो यानी कि जैसा आप देख सकते हैं ओवरव्यू में, यानी कि टोटल हमारे पास बाइनेंस में तेरह सौ उनचास डॉलर है, लेकिन यहाँ पर स्पॉट में हमारे पास बारह सौ क्यों दिख रहे हैं, क्योंकि मैंने इसमें से हंड्रेड डॉलर अपने फंडिंग में ट्रांसफ़र कर लिए थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फंडिंग में मेरे हंड्रेड डॉलर हैं और स्पॉट में मेरे बारह सौ उनचास डॉलर हैं। तो अभी आप देखिएगा यहाँ पर हमारे बारह सौ उनचास डॉलर है, ओवरव्यू में टोटल तेरह सौ उनचास दिखा रहा है और सौ डॉलर मैं इसमें डिपॉजिट करने वाला हूँ, यानी कि अपने Exness से विड्रॉ करने वाला हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिए स्पॉट में हमें क्लिक करना है और पीले बटन पर डिपॉजिट पर क्लिक करना है। तो जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो मेरे सामने ये ऑप्शन आएगा कि कौन से मेथड से आपको अपना विड्रा करना है, यानी कि कौन से मेथड से आप विड्रा ले रहे हैं Exness से। तो मैं यूएसडीटी से ले रहा हूँ, तो यूएसडीटी पर पहले ऑप्शन पर मुझे क्लिक करना है। तो जैसे मैं क्लिक करूँगा तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर मुझे अपना नेटवर्क चूज करना है। जैसे कि मैं Exness से ERC20 से विड्रा कर रहा हूँ तो यहाँ पर मुझे ERC20 ही क्लिक करना होगा। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा ऊपर ही ERC20 यहाँ पर शो हो रहा है, इथीरियम ERC20। तो इस पर हमें क्लिक करना है। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने बार कोड भी आ जाएगा और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो आपको यहाँ पर चाहिए वो है ये वॉलेट एड्रेस। ठीक है, तो इसको बोलते हैं वॉलेट एड्रेस, हमें ये चाहिए दोस्तों। तो यहाँ पर क्लिक करके आप इसको कॉपी कर सकते हैं, तो इसको आपने कॉपी कर लेना है बस। यहाँ पे आपको और कुछ भी काम नहीं है, जस्ट आपको बाइनेंस ओपन करके डिपॉजिट क्लिक करके अपना वॉलेट एड्रेस कॉपी करना है। तो इसको मैं अभी अपने Exness में पेस्ट करने वाला हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मैं अपने Exness अकाउंट में आ चुका हूं और यहां पर मुझे टू एक्सटर्नल इथेरियम अकाउंट यहां पर क्लिक करना है और यहां पर उस एड्रेस को पेस्ट कर देना है। तो जैसे मैंने इस एड्रेस को यहां पर पेस्ट किया, बाकी सारी डिटेल्स यहाँ पर फुलफिल है, बस यहाँ पर मुझे अमाउंट में अमाउंट फिल करना है। तो दोस्तों ERC20 से जब हम अपना फंड विड्रा करते हैं तो मिनिमम हंड्रेड डॉलर हम यहाँ से विड्रा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं हंड्रेड डॉलर लिखने वाला हूँ। तो दोस्तों जैसे कि मैंने यहाँ पर अपना हंड्रेड डॉलर अमाउंट फिल कर दिया है, तो मुझे सिंपली स्क्रॉल करना है और नीचे यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो जैसे मैं कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए सारी डिटेल्स आ जाती हैं। अगर सारी डिटेल्स यहाँ पर ठीक हैं तो मुझे कंफर्म पर अगेन क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही मैंने कंफर्म पे क्लिक किया तो यहाँ पर मेरे सामने एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, तो मुझे यहाँ पर वो फिल करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक वेरिफिकेशन कोड आ चुका है, तो मैं इसको यहाँ पर कंफर्म कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ पर अपना वेरिफिकेशन कोड कंप्लीट किया तो यहाँ पर लिखा हुआ आ गया your transaction is in progress. तो यहाँ पर Exness से मेरा हमेशा डिपॉजिट विड्रा बहुत बेहतरीन तरीके से हो जाता है, तो मैं इसको फाइव स्टार रेटिंग दूंगा। और यहाँ पर देखिए व्यू हिस्ट्री में अभी क्लिक करूँगा और आप सबसे पहले यहाँ पर ऊपर अभी टाइम देख सकते हैं, मैंने जस्ट अभी विड्रा लगाया है और ऊपर आप टाइम देख सकते हैं दस बजकर बावन मिनट। तो अभी हम यहाँ पर वेट करेंगे और देखेंगे कि कितने समय में हमारे बाइनेंस में हमारा पैसा पहुँच जाता है। ओके, दोस्तों यहाँ पर भी आप देख सकते हैं Exness में हमारा ये जो हंड्रेड डॉलर का अमाउंट है जो हमने विड्रा किया है ERC20 से, ये अभी प्रोसेस में है। तो ये अभी प्रोसेसिंग में है और विद इन जैसे मैंने आपको बोला चार से पाँच मिनट में Exness से विड्रा हो जाता है और बाइनेंस में क्रेडिट हो जाता है। तो आइए हम थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं और अपने बाइनेंस पर चलकर देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम अगेन अपने बाइनेंस में आ चुके हैं और यहाँ पर हमें वॉलेट में क्लिक करना है। तो हमने वॉलेट पर यहाँ पर क्लिक किया और इसको एक बार रिफ़्रेश कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारा अमाउंट कितनी देर में यहाँ पर क्रेडिट हो जाएगा। अभी तक हमारा अमाउंट यहाँ पर क्रेडिट नहीं हुआ है और यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं। तो आइए थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दस बजकर चौवन मिनट हो चुके हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा Exness से फंड विड्रा हो चुका है। ये जो प्रोसेसिंग में था ये हमारा डन हो चुका है और इसको आप देख सकते हैं यहाँ पर दस बजकर बावन मिनट पर हमने इसको विड्रा किया था और दस बजकर चौवन मिनट यानी कि दो मिनट में यहाँ से Exness से फंड हमारा विड्रा हो चुका है। लेकिन अभी हम देखते हैं कि बाइनेंस अकाउंट में कितनी देर में ये आ जाता है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हम बाइनेंस अकाउंट में अपने ओवरव्यू में आ चुके हैं। तो यहाँ पर आपको एक ये मैसेज शो हो रहा होगा, the deposit of USDT is in progress, यानी कि यहाँ पर ये देखिए हमने एक मिनट पहले ही यहाँ पर ये चालीस सेकंड दिखा रहा है कि लगभग एक से दो मिनट पहले हमने यहाँ पर डिपॉजिट डाला है, यानी कि Exness से विड्रा करके यहाँ पर हम डिपॉजिट कर रहे हैं बाइनेंस में। तो अभी आप यहाँ पर टाइम भी देख सकते हैं दस बजकर पचपन मिनट हो चुके हैं। तो ऑलरेडी हमें यहाँ पर तीन मिनट हो चुके हैं। तो देखते हैं इसको एक बार फिर से हम रिफ़्रेश करके और हमारा कितने समय में ये अमाउंट आ जाता है। तो यहाँ पर ये जितना भी टाइम होता जाता है, एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, वो आपको यहाँ पर ये शो होता रहता है कि अब ये एक मिनट हो चुका है, दो मिनट हो चुका है और दो से तीन मिनट ही लगते हैं दोस्तों। तो आइए हम थोड़ा सा वेट और कर लेते हैं और देखते हैं कितनी देर में हमारे बाइनेंस में क्रेडिट हो जाता है। अभी तक आप देख सकते हैं क्रेडिट नहीं हुआ है, हमारा यहाँ पर बैलेंस तेरह सौ उनचास है और स्पॉट में आप देख सकते हैं ये बारह सौ उनचास है। ठीक है, यानी कि हमने फंडिंग में आपको बताया था कि हंड्रेड डॉलर डाल रखे हैं, तो इस वजह से बारह सौ उनचास प्लस सौ, तो यहाँ पर टोटल बैलेंस है तेरह सौ उनचास। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर दस बजकर सत्तावन मिनट हो चुके हैं, यानी कि पूरे पाँच मिनट हो चुके हैं। अभी हम अपने बाइनेंस को एक बार फिर से रिफ़्रेश करके देखते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने इसको रिफ़्रेश किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा बैलेंस अभी तेरह सौ उनचास ही हमें शो हो रहा है। अब ये पूरी तरीके से रिफ़्रेश नहीं हुआ है। और आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों पूरे पाँच मिनट में हमने यहाँ पर अपने बाइनेंस को रिफ़्रेश किया और आप यहाँ पर अभी बैलेंस देख सकते हैं चौदह सौ उनचास डॉलर आपको दिख रहे हैं। मैं एक बार आपको स्पॉट में भी क्लिक करके दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते थे हमारा बैलेंस जो बारह सौ उनचास डॉलर दिख रहा था, लेकिन अभी यहाँ पर ये तेरह सौ उनचास डॉलर दिख रहा है, यानी कि तेरह सौ उनचास डॉलर तो यहाँ पर है और सौ डॉलर हमारे फंडिंग में है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे जो ओवरव्यू में यानी कि टोटल बाइनेंस में भी चौदह सौ डॉलर हो चुके हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट ही लगते हैं Exness से अगर आप बाइनेंस के थ्रू ERC20 के थ्रू अपना फंड विड्रा करते हैं। तो दोस्तों बहुत अच्छा मेथड है, बहुत ईजी है और सबसे बड़ी बात बहुत फास्ट है। तो आप इस मेथड को ERC20 को यूज करके भी Exness से अपना फंड विड्रा कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको एक बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि कम से कम एक बार आपने ERC20 Binance से Exness में फंड डिपॉजिट जरूर किया हो, क्योंकि अगर आपने पहले डिपॉजिट नहीं किया है और जस्ट आप विड्रा करना चाहते हैं तो उसमें थोड़े आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल्स में ये समझाने की कोशिश करी कि आप ERC20 के जरिए अपना Exness से फंड किस प्रकार से विड्रा कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो और वीडियो को देखकर कुछ समझ आया तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपने सवाल या सुझाव जरूर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आप Forex Trading को बेहतर ढंग से सीखना चाहते हैं तो आप मेरे प्राइवेट कम्युनिटी का हिस्सा भी बन सकते हैं। मैंने आपके लिए एक प्राइवेट फॉरेक्स लर्निंग ग्रुप बनाया है जिसमें मैंने फॉरेक्स को बेसिक से स्टैंडर्ड लेवल तक की पूरी education free of cost provide की है। वहाँ पर मैंने एडवांस लेवल की स्ट्रेटजी भी दी है। तो अगर आप उन सभी स्ट्रेटजी और बेनिफिट्स का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपको हमारे लिंक से एक अकाउंट ओपन करना होता है। अकाउंट्स के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके अकाउंट ओपन कीजिए और मेरी प्राइवेट फॉरेक्स कम्युनिटी का हिस्सा बनिए। अगर आपका इसके अलावा और भी कोई सवाल है तो आप Whatsapp पर भी मैसेज कर सकते हैं। बाकी कमेंट बॉक्स में इस वीडियो के रिगार्डिंग सुझाव जरूर दीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।